हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का इस चैनल पर स्वागत करता हूं। मैं Amandeep Lamba आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं Temperature Distribution of Oceans के बारे में, यानी कि आपका तापमान का जो वितरण है ओशियंस में आपका कैसे देखने को मिलता है उसको जानने का इस वीडियो में प्रयास करेंगे। इसके साथ साथ हम ये जानेंगे कि टेम्परेचर का डिस्ट्रीब्यूशन है वो आपका हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल ओशियंस में कैसे देखने को मिलता है, वो आपकी सभी जो भी आपके इससे इंपॉर्टेंट रहती हैं चीज़ें वो आपकी इस वीडियो में कवर करने वाले हैं, तो वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखते रहें। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो टेम्परेचर का जो डिस्ट्रीब्यूशन है ओशियंस में वो आपका उसका सोर्स आपका कौन सा देखने को मिलता है जिसके आधार पे आपकी ओशियंस को हीट मिलती है, तो वो आपका सोर्स है सबसे पहला आपका sun. Sun is the principal source, क्योंकि आपका सन के द्वारा ही जो भी इंसोलेशन के थ्रू आपके फोटॉन्स के रूप में आपकी एनर्जी आती है वो आपके ओशियंस को गर्म करने में बहुत मददगार रहती है। इसके साथ साथ जो भी आपके ओशियंस हैं वो हीट प्रोवाइड करते हैं आपकी इनर हीट से, यानी कि ओशियंस की भी खुद की हीट होती है। इसका मतलब ये है कि जो भी अर्थ के इंटीरियर है वो भी आपका गर्म देखने को मिलता है, हॉट देखने को मिलता है, उसके आधार पे भी ओशियंस आपके गर्म होते हुए नजर आते हैं। इसके साथ साथ जो सी सरफेस है, सी सरफेस जो भी आपकी है वो आपका फाइव टू थर्टी किलोमीटर ही आपका सी सरफेस गर्म होता है आपके सन के द्वारा जो भी एनर्जी मिलती है उससे, और ये आपका नेग्लिजिबल टाइप की देखने को मिलती है क्योंकि आपके जो ओशन है वो ओशन आपका काफ़ी डीप देखने को मिलता है, तो इस वजह से जो अपर मोस्ट लेयर होती है वही आपके सन के द्वारा गर्म होती हुई नजर आती है, राइट। अभी आपने जाना कि जो सोर्स, मेजर सोर्स कौन कौन से हैं आपके ओशियंस को हीट प्रोवाइड करने में। अभी हम जान लेते हैं कि जो थ्री प्रोसेसेस हैं जिनके आधार पे आपके प्रक्रियाएं हैं, जिनके आधार पे ओशियन वाटर है वो आपका गर्म होता हुआ नजर आता है। सबसे पहला है एब्जॉर्प्शन, यानी कि आपके जो भी सन के द्वारा एनर्जी मिली, हमने डिस्कस किया सन की एनर्जी वो रेडिएट करता है, उसके उसको अवशोषण करके, उसको एब्जॉर्ब करके, एब्जॉर्प्शन करके आपके जो ओशियन वाटर है वो आपका गर्म होता हुआ नजर आता है। इसके साथ साथ सेकंड जो आपका प्रोसेस है वो आपका कन्वेंशनल करंट। कन्वेंशनल करंट आपकी जो सर्कुलेट होती रहती हैं आपके सर्कुलर वे में, उसके आधार पे भी आपके जो वाटर है वो गर्म होता हुआ नजर आता है, राइट। इसके साथ साथ आपके जो हीट आपकी प्रोड्यूस होती है जो भी आपके फ्रिक्शन की वजह से, यानी कि जो भी आपके सरफेस में विंड चलती रहती हैं, आपकी सर्कुलेट होती रहती हैं, उनके आधार पे आपकी आ, कुछ हीट प्रोड्यूस होती है। उसके साथ साथ आपके जो टाइडल करंट है उनके आधार पे भी आपकी हीट है वो आपकी प्रोड्यूस होती है, क्योंकि जब भी आपका आ, ये सरफेस विंड्स चलती हैं तो उसके फ्रिक्शन की वजह से आपका वाटर में स्ट्रेस पैदा होता है और वाटर बॉडी में स्ट्रेस पैदा होने की वजह से हीट प्रोवाइड होती है, हीट मिलती है, ठीक है। तो ये तो आपकी हीट प्रोवाइड करने के जो तीन प्रोसेसेस है वो आपने जान लिया। अभी आपके कूलिंग के लिए भी ओशियन वाटर कूल भी तो होता है, आपका गरम गरम अकेला नहीं होता, उसके साथ साथ कूलिंग भी उसमें प्रोसेस चलती है। सबसे पहले तो आपके जो बैक रेडिएशन, मतलब कि हीट बजट आपने Oceanography के अलावा आपने क्लाइमेटोलॉजी में बेसिक से हीट बजट को देखा होगा, तो बैक जो भी आपके रेडिएशन है वो आपके सी सरफेस पे आती हैं, तो वो आपकी सोलर एनर्जी के थ्रू आती हैं, आपके जो भी इंसोलेशन के थ्रू आती हैं, तो वो आपकी जो भी जो भी एक बार तो आपकी रिसीव होती हैं आपके सरफेस पे, सरफेस पे रिसीव होने के बाद वो आपकी दोबारा आपने रिफ्लेक्ट भी होती हैं या रेडिएट भी होती हैं, क्योंकि आपके इसमें आपकी जो भी आपकी एनर्जी है वो आपकी च, कुछ चली जाती है बैक टू आपके जो भी आपके एनवायरनमेंट है उसमें। तो इस वजह से आपकी ये बैक रेडिएशन की वजह से भी आपका कूलिंग भी होती है आपके ओशियंस में। इसके साथ साथ एक्सचेंज ऑफ हीट, यानी कि जो सी है और एटमॉस्फेयर है उसके बीच में डिफरेंस देखने मिलता है, इसकी वजह से भी आपका जो ओशियंस हैं वो कूल डाउन होते हैं। एवेपोरेशन मतलब कि वो आपके वाष्पीकरण की वजह से जो भी आपने हीट ली वो आपकी लॉस हो जाता है जब भी आपका एवेपोरेशन होता है। तो ये एक तरीके से तीन प्रोसेस होती हैं जिनके आधार पे आपकी कूलिंग होती है किसी भी ओशन वाटर की, राइट। इसके साथ साथ वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन जो आपका देखने मिलता है, टेम्परेचर डिस्ट्रीब्यूशन आपके ओशियंस का, वो आपका दो लेयर्स में देखने को मिलता है, दो जोन्स में देखने को मिलता है। फर्स्ट जो जोन होती है वो आपकी एक तरीके से कह सकते हैं कि जो ओशन का वाटर है वो आपका एक जोन तो आपकी दो सौ मीटर के आसपास ही देखने को मिलती है, इसको हम फोर्टिक जोन कहते हैं। एक तरीके से फोर्टिक जोन है वो आपके सोलर जो भी आपको इंसुलेशन है उसको प्रोवाइड करके आपकी टेम्परेचर है वो उससे पड़ता है। और इसके साथ साथ जो भी आपके नीचे वाला जो ओशन है वो आपके जो भी आपके दो सौ मीटर से नीचे ओशन बॉटम तक रहता है वो आपका जो सनरेज है उसको तो रिसीव करता नहीं, इसलिए से यहाँ पर जो भी आपके अर्थ के इंटीरियर में जो भी आपकी गतिविधि होती है या हीट मिलती है उसके आधार पर गर्म होता हुआ नजर आता है। इसके साथ साथ एक पॉइंट ये भी देख लीजिए कि जो आपका ओशन का वाटर है वो आपका सर्कुलेट होता हुआ भी नजर आता है, तो इस वजह से स्टेबल नहीं रहता। आपके लैंड की जो प्रॉपर्टी रहती है और ओशन की जो प्रॉपर्टी रहती है यानी कि वाटर की प्रॉपर्टी रहती है वो आपकी डिफरेंट देखने को मिलती है। अभी आपने जान लिया, अभी थोड़ा सा जो आपकी टेम्परेचर है, टेम्परेचर में आपकी जो प्रोफाइल है, प्रोफाइल की बात करें यानी कि सरफेस वाटर और ओशन के जो डीपर लेयर होती हैं उसमें भी आपका डिफरेंस देखने में मिलता है। आप अगर देखेंगे तो जो आपकी बाउंड्री है आपकी यूजुअली आपके जो हंड्रेड टू आपके ये जो आपका लेयर है hundred to four hundred metre की जो लेयर है ये आपकी जो भी ओशन सरफेस के डीप में वो आपकी एक तरीके से काफ़ी महत्वपूर्ण रहती है, क्योंकि यहाँ पर आपका जो वो वाटर है आप ये देखिए हंड्रेड टू आपके फोर हंड्रेड, ये आपका जो आ, मिलता है, ये लेयर मिलती है, ये ये एक तरीके से काफ़ी इसमें डिक्रीज होता है टेम्परेचर का, ये आपको देखने को मिलता है। और इसी को, इस लेयर को जो आपकी हंड्रेड टू वन हंड्रेड या एट हंड्रेड आसपास जो आपकी लेयर होती है, इसको हम थर्मोक्लाइन कहते हैं, क्योंकि यहाँ पर रैपिडली आपका जो डिक्रीज टेम्परेचर में देखने को मिलता है। ठीक है, तो एक तरीके से ये टेम्परेचर में डिक्रीज आपका रैपिड डिक्रीज होता है, इसमें आपका थर्मोक्लाइन इसको कहा जाता है। और ये नाइन्टी परसेंट जो भी आपका वाटर है आपका जो भी ओशन का, वो आपके इससे डीप मिलेगा, मतलब कि ये थर्मोक्लाइन से नीचे ही आपका नाइन्टी परसेंट वाटर देखने को मिलता है। इससे ये एक तरीके से अपर लेयर कही जाती है। ठीक है, ये आपका बेसिक अंडरस्टैंडिंग रही कि थर्मोक्लाइन आपकी क्या होती है और आपके वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन में आपका ये चीज़ें आपकी देखने को मिलती है। अभी आपके जो थ्री लेयर सिस्टम है जो कि आपने देखी, जो भी आपका टेम्परेचर है आपके ओशियन में, ओशियन का जो आपका मिडल से लो लैटिट्यूड में जो आपकी थ्री लेयर्स देखने को मिलती है। थ्री लेयर्स आपके ये मिडल और लो लैटिट्यूड में क्यों देखने को मिलती हैं, तो आपकी अगर देखें जो आपके हायर लैटिट्यूड हैं उसमें आपका वाटर है वो आपका फ्रीजिड जोन मिलता है, कोल्ड मिलता है, बिल्कुल बर्फ जमी रहती है, तो इस वजह से वहां पर थ्री लेयर्स नहीं देखने को मिलती आपके सरफेस टू बॉटम। ठीक है, इसके साथ साथ जो भी आपके मिडल या लो लैटिट्यूड में आपकी देखने को मिलती है वो आपकी थ्री लेयर्स देखने को मिलती है। जो फर्स्ट लेयर होती है वह एक तरीके से टॉप लेयर कह कह दें तो टॉप लेयर आपकी वार्म रहती है ओशियन वाटर, क्योंकि ये अगर आपकी पाँच सौ मीटर ठीक देखने को मिलती है और इसका यूजुअली अगर टेम्परेचर की बात करें तो बीस टू पच्चीस आपके डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर इसका देखने को मिलता है। ये एक तरीके से आपका जो भी सन के द्वारा जो एनर्जी मिलती है वो इसी लेयर में आपकी अवशोषित की जाती है या एब्जॉर्ब की जाती है। सेकंड लेयर जो होती है वो आपकी थर्मोक्लाइन होती है। थर्मोक्लाइन हमें डिस्कस किया, जो आपकी फर्स्ट लेयर है उससे नीचे देखने मिलती है और यहाँ पर आपके जो भी टेम्परेचर है वो रैपिड डिक्रीज देखने में मिलता है। ये आपके चार सौ टू वन थाउजेंड या पाँच सौ टू वन थाउजेंड मीटर आपकी ठीक देखने मिलती है। इसकी जो अलग अलग बुक्स के आधार पर रेंज आपकी वेरी करती है। ठीक है, तो इसमें कंफ्यूज आप बिल्कुल भी ना हो। इसके साथ साथ आपकी जो थर्ड लेयर है वो आपकी बहुत ही ठंडी रहती है, क्योंकि यहाँ पर जो डीप ओशन फ्लोर है वह वहाँ पर देखने को मिलता है और एक तरीके से जो टेम्परेचर है वो आपका बिल्कुल स्थिर देखने मिलता है, स्टेगनेंट देखने मिलता है। ये आपका प्रॉपर्टीज इसमें रहती हैं। ठीक है, तो ये कैरेक्टरिस्टिक्स आपकी अलग अलग लेयर के अकॉर्डिंग हमने डिस्कस की, आपको बेटर अंडरस्टैंडिंग हुई होगी। हॉरिजॉन्टल की बात करें, आपकी वर्टिकल हमने जान लिया कि ओशियंस में आपका डिस्ट्रीब्यूशन है टेम्परेचर का वो कैसे देखने मिलता है। अभी हम हॉरिजॉन्टल की बात करें तो जो एवरेज टेम्परेचर है सरफेस वाटर का वो आपका सत्ताईस डिग्री सेल्सियस देखने को मिलता है और ये यूजुअली आपका एक तरीके से डिक्रीज होता हुआ नजर आता है जब भी आपके इक्वेटर से पोल की साइड हम जाते हैं, मूवमेंट करते हैं, तो हमारा ये जो टेम्परेचर है वो आपका ग्रेजुअली आपका डिक्रीज होता हुआ नजर आता है। इसके साथ साथ जो भी आपकी रेट है डिक्रीज होने की वो आपकी आ, एक तरीके से आ, जो भी आपके डिक्रीज होता हुआ नजर आता है आपके इक्वेटर से पोल की साइड, वो आपके जो भी लैटिट्यूड है वो आपकी इंक्रीज होती हुई नजर आएगी। उसमें आपका जनरली आपके zero point five degree Celsius पर लैटिट्यूड के हिसाब से आपका कम होता हुआ नजर आएगा। इसके साथ साथ जो भी हॉरिजॉन्टल आपकी टेम्परेचर का डिस्ट्रीब्यूशन है उसको हम आइसोथर्म लाइंस भी कहते हैं। तो एक तरीके से आइसोथर्म जो लैंग्वेज लाइन है ये काफ़ी बार पूछा भी गया है पेपर में। तो आइसोथर्म लाइंस उनको कहते हैं जो कि आपके इक्वल इक्वल आपके टेम्परेचर को ज्वाइन करती हैं, उनको आइसोथर्म लाइन कहा जाता है। ठीक है, आइसोथर्म्स होती हैं वो आपकी क्लोजली अगर स्पेस्ड हो, मतलब कि आपके पास पास हो तो तो आपकी ये समझ लीजिए कि वहाँ पर आपका जो टेम्परेचर है वो बहुत रैपिडली आपका चेंज हो रहा है। आपके ये आपका ट्वेंटी का होगा थर्टी डिग्री, मतलब कि आपके पास पास हुई तो आपका बहुत जल्दी जल्दी आपका टेम्परेचर है वो आपका डिफ जो क्लोजली मिलेगा। तो टेम्परेचर का जो डिफरेंस है वो आपका अगर क्लोजली होगा तो टेम्परेचर ग्रेडियंट हाई रहेगा और इसके अपोजिट आपका देखने को मिलेगा, मतलब कि अगर दूर दूर होगा तो आपका टेम्परेचर आपका कम कट। यहाँ पर आपको डायग्राम के थ्रू समझाने का प्रयास करता हूँ। आपका ये देखिए कि आपकी टेन डिग्री सेल्सियस की लाइन है, आपकी आइसोथर्म है, और ये आपकी ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस की थर्मो आपकी यहाँ पर आइसोथर्म लाइन है। तो यहाँ पर अगर देखें तो आपका इनका डिफरेंस आप देखिए, और इसके अलावा यहाँ पर आपका इनका डिफरेंस देखिए, या फिर कह सकते हैं कि आपके यहाँ पर आपका डिफरेंस देखिए। तो एक तरीके से यहाँ का जो डिफरेंस है आप चेंज देख सकते हैं कि आपकी लैंड की जो प्रॉपर्टी है वो आपका कितना डिफरेंस है इनके बीच में जीरो टू टेन, और यहाँ पर आपका डिफरेंस है वो कितना है। तो एक तरीके से आसपास होंगी तो आपका डिफरेंस है वो बहुत जल्दी से, मतलब कि टेन डिग्री सेल्सियस से आपकी ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस, मतलब कि बहुत ज़्यादा रैपिडली आपका डिस्ट्रीब्यूशन टेम्परेचर का सरफेस पे देखने को मिलेगा जब आपकी ज़्यादा यहाँ पर टेम्परेचर रहेगा। एक तरीके से ये चीज़ें आपकी फिगर आउट की होंगी आपने, ये आपने देखी होंगी, तो ये बेटर अंडरस्टैंडिंग आप कर पाएंगे। इसके साथ साथ रेंज ऑफ OceanTemperature की बात करें तो रेंज ऑफ जो भी ओशियंस या सीज हैं वो आपके उनकी हीटिंग और जो कूलिंग प्रोसेस है वो आपकी स्लोअर देखने को मिलती है एज़ कम्पेयर टू आपके लैंड सरफेस। लैंड जो सरफेस होता है उस पर आपकी जल्दी से तो गर्म हो जाता है और जल्दी से आपका ठंडा होता हुआ नजर आता है, लेकिन आपके अगर ओशियंस की बात करें तो ओशियंस पे आपका ऐसा नहीं मिलता। यहाँ पर आपके जो हीटिंग और कूलिंग की प्रोसेस है वो आपकी बहुत ही स्लोअर देखने को मिलती है। इसी वजह से आपकी जो सोलर इंसोलेशन है मैक्सिमम आपके नून में देखने को मिलेगा, यानी कि आपके जो सरफेस टेम्परेचर है वो आपके ओशन का हाईएस्ट आपके टू पी एम देखने को मिलेगा, यानी कि दोपहर के दो बजे आपके देखने को मिलेगा। और इसके साथ साथ या अगर लोवेस्ट की बात करें तो फाइव ए एम देखने को मिलेगा। ठीक है, तो ये आप देख सकते हैं। और इसके साथ साथ जो भी आपके डेली रेंज है आपका टेम्परेचर का वो आपका वन डिग्री सेल्सियस से आपका ज़्यादा इसमें चेंज नहीं आएगा। एवरेजली अगर बात करें तो ये एक तरीके से ख्याल रखें कि जो आपका ओशन का वाटर है वो आपका टेम्परेचर है उसका वन डिग्री से ज़्यादा आपके डेली लेवल पे आपकी उसकी रेंज नहीं हो सकती, यानी कि डेली लेवल पे आपका बाइफर्केशन वन डिग्री से ज़्यादा नहीं हो सकता। इसके साथ साथ जो भी आपके मैक्सिमम और मिनिमम जो ओशियन को आपका देखें तो आपका लैंड और जो ओशन की प्रॉपर्टीज़ हैं उसके अकॉर्डिंग, कैरेक्टरिस्टिक्स के अकॉर्डिंग आपकी डिफरेंट देखने को मिलती हैं। इसी वजह से जो भी आपका मैक्सिमम है आपका अगस्त में आपका टेम्परेचर मिलेगा और जो आपकी मिनिमम है वो आपका फरवरी में आपका टेम्परेचर देखने को मिलेगा। एक तरीके से ये आपने जाना कि आपकी इस वीडियो के माध्यम से कि आपका जो भी आपका टेम्परेचर है, आपका वर्टिकल या हॉरिजॉन्टल, सभी चीज़ें आपने डिस्कस की, सभी चीज़ें आपने जानी, तो एक तरीके से काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके लिए वीडियो रही होगी ऐसा मैं मानता हूँ। और आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें ताकि मुझे पता लगे कि जो भी मैं इंफॉर्मेशन दे रहा हूँ आपको कैसी लगी, और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें ताकि उनके पास भी ये इन्फॉर्मेशन जा सके। फ्री ऑफ कॉस्ट सभी चीज़ें प्रोवाइड करा रहा हूँ। पी डी एफ भी आपको जल्द ही अपने Telegram Channel पे प्रोवाइड करा दूंगा। तो धन्यवाद, जय हिंद, जय।